नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है Chartmojo के नई वीडियो में। आज के सेशन के अंदर फिर एक और डोजी कैंडल देखने मिली, लेकिन आज के सेशन में तेईस हज़ार चार सौ के ऊपर एक बार अटेम्प्ट हुआ। निफ्टी ने एक अटेम्प्ट किया, लेकिन फिर पूरे दिन साइडवेज रहने के बाद एंड में फिर थोड़ा नीचे आ गया। अब दोस्तों अनसर्टेनिटी बढ़ी हुई है। आज फेड की जो स्पीच के अंदर फिर निकल के आएंगे रेट, वैसे तो अनचेंज ही जो अनुमान निकल के आ रहा है वो अनचेंज साइड का ही रहेगा, लेकिन अब इसका जो नया इंफॉर्मेशन आएगा उससे फिर मार्केट क्लू लेके एक बार बढ़ेगा। अब यहाँ पे हमें क्या देखने मिल रहा है, मिड कैप काफी स्ट्रांग है, आज एक परसेंट फिर ऊपर गया मिड कैप। कल हम जैसा थोड़ा बहुत पॉजिटिव बायस ही रख के चल रहे थे मिड कैप के ऊपर। सो मिड कैप से हमें क्लियर ये पता चल रहा है कि ब्रॉडर मार्केट के अंदर तेजी बनी हुई है। निफ्टी पे अभी हम आ जाते हैं फिर से। निफ्टी के लिए कल इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा अभी जिस हिसाब से डाउ रिएक्ट करेगा। तो डाउ पे एक बार मैं क्विक अपडेट देता हूँ, फिर निफ्टी पे आते हैं। तो डाउ आप देखिए, ये कल ऐसा लग रहा था हमें नीचे की तरफ जा सकता है, लेकिन कल एक बाइंग आ गई और फिर से ये एक साइडवेज एक जो रेंज है डाउ की उसमें जाके ट्रेड करना चालू कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पे मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट ये रहेगा कि डाउ अगर हमें पॉजिटिव सिग्नल चाहिए डाउ से खासकर, तो थर्टी नाइन चार सौ के आसपास चले जाइए, ठीक है। यहाँ से लगभग पाँच सौ छह सौ पॉइंट ऊपर ही बंद हुए डाउ, तो इससे हम एक पॉजिटिव संकेत लेंगे। अच्छा, नीचे में थोड़ा बहुत साइडवेज रहा तो भी न्यूट्रल रहेगा। कुछ भी करके थर्टी एट थाउजेंड के नीचे क्लोजिंग नहीं देनी चाहिए डाउ को, नहीं तो क्या होगा, इससे फिर डाउट बनेगा कि ये डबल टॉप बना के ब्रेकडाउन तो नहीं दे रहा, और उस सिचुएशन में थर्टी सेवन थाउजेंड के लेवल इंपॉर्टेंट होंगे, लेकिन आज थर्टी एट थाउजेंड के नीचे हमें क्लोजिंग नहीं चाहिए। अब इसी वजह से निफ्टी पे आज का जो हाई है वो इंपॉर्टेंट है। अभी जो भी होगा गैप अप या गैप डाउन होने के चांसेस काफी बढ़ गए हैं, क्योंकि जो भी न्यूज फ्लो आएगा वो फैक्टर इन हो जाएगा गैप अप या गैप डाउन से। और मेरे हिसाब से फिर कल थोड़ा वेट करना चाहिए, इमीडिएट अगर गैप अप गैप डाउन होए तो लगभग आधा घंटा हम वेट कर सकते हैं स्टार्टिंग का, और उसके बाद अगर ट्रेंड पकड़ रहा है तो फिर हम उसके अंदर ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हम कंसोलिडेट कर रहे हैं तीन चार दिनों से। सो गैप अप अगर ज्यादा हो जाए तो थोड़ा वेट करके फिर आ, देख सकते हैं कि किस हिसाब से मार्केट डायरेक्शन पकड़ रहा है। अब गैप अप के सिचुएशन में तेईस पाँच सौ के ऊपर अगर गैप अप होता है मार्केट तो मेरे हिसाब से थोड़ा वेट करना चाहिए, ठीक है, और एक पुल बैक पे ट्रेड लेना चाहिए, क्योंकि वहां पे आर आर अच्छा बनेगा। जैसे गैप अप हुआ, गैप अप होने के बाद आप ई एम ए का सहारा ले सकते हैं या आप एक ट्रेंड लाइन का सहारा ले सकते हैं। पुल बैक हुआ और वहां से फिर आप एक ट्रेड एक देख सकते हैं। डाउन साइड में अगर गैप डाउन होता है तो एक बार अवॉइड कर सकते हैं, अगर डाउन ज्यादा नहीं गिरता और थोड़ा ही नेगेटिव रहता है तो अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि डाउन साइड में क्या होगा, डाउन साइड में जो हमको पहले लग रहा था कि तीन रेजिस्टेंस है यहाँ पे, ठीक है, सबसे पहला हमने देखा बाईस आठ सौ एक रेजिस्टेंस था, उसको क्लियरली पार कर दिया मार्केट ने, और उसके बाद तेईस हजार, तेईस हजार एक सौ, तेईस हजार तीन सौ, ये सारे ही रेजिस्टेंस पार करता हुआ मार्केट ऊपर चले गया। अब यही सारे रेजिस्टेंस नीचे में इसको हॉल्ट करेंगे। सो इस वजह से अगर नीचे गैप डाउन ओपनिंग होती है तेईस दो सौ या एक सौ पे अभी, तो मेरे हिसाब से अवॉइड करना चाहिए डाउन साइड। तेईस हजार के नीचे गैप डाउन हो जाए तो थोड़ा बहुत नेगेटिव रहेगा मार्केट और बाईस आठ सौ की ओर बढ़ेगा। तो दोस्तों अब निफ्टी पे ऊपर के साइड मिल गया हमें कि ज्यादा गैप अप होने पे वेट करना है, नीचे के साइड गैप डाउन हुआ तो ज्यादा कुछ नहीं करना, लेकिन तेईस हजार के नीचे गलती से गैप डाउन हो जाए तो फिर twenty three twenty two आठ सौ की ओर बढ़ जाएगा। अब ऊपर अगर गैप डाउन नहीं होता और साइडवेज ही हम खुलते हैं तो मेरे हिसाब से आ, फिर एक बार साइडवेज खुले और प्रीवियस रेंज की जो ये हाई है और ट्वेंटी थ्री फोर फिफ्टी ये पार होता है तो फिर एक लॉन्ग अपॉर्चुनिटी बन जाएगी। अब बैंक निफ्टी ने भी फिर डोजी कैंडल बना दी। आज बैंक निफ्टी थोड़ा स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन फिर से यहाँ पे हम देख सकते हैं कि डोजी कैंडल बन गई। निफ्टी बैंक निफ्टी सब एक ही तरीके से काम कर रहे हैं, लेकिन मिड कैप के अंदर तेजी बनी हुई है। अब दोस्तों इसके अंदर जैसे हम देख रहे थे कि बड़े लेवल तो काफी दूर ही आते हैं, तो इस वजह से ना ऊपर ना नीचे के साइड कुछ ज्यादा करना नहीं चाहिए क्योंकि ये थोड़ा साइडवेज में है। अब कल फाइनली इसमें देखते हैं किस किस मतलब किधर एक डायरेक्शन लेता है। मेरे हिसाब से पीएसयू बैंक्स के अंदर हम बुलिश बन सकते हैं अगर एक बार अपसाइड मूव स्टार्ट होती है तो। तो पीएसयू बैंक पे अपना फोकस रहना चाहिए। एसबीआई, बॉब, ये बैंक्स के अंदर हम एक बार देख सकते हैं on the F N O side अगर एक बार बुलिश मूव देना स्टार्ट करता है बैंक निफ्टी, यहाँ पे at least fifty thousand five hundred के ऊपर निकलता है तो पीएसयू बैंक्स देख सकते हैं। अभी मिड कैप में तो तेजी दिख रही है क्लियर। अब मिड कैप के अंदर कल गैप अप अगर होता है तो फर्दर थोड़ा और ऊपर जा सकता है, अगला फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक जाने के ये एक बार अटेम्प्ट मारेगा। अब डाउ में हमने एक बार देखा कि साइडवेज हो गया और ये साइडवेज होने का कारण था बॉन्ड यील्ड फिर कल नीचे आ गई और बॉन्ड यील्ड वापस से नीचे की ओर जा रही है। आज इन्फ्लेशन के नंबर भी आएंगे थोड़े टाइम में, तो उसके हिसाब से फिर ये रिएक्ट करेगा और फिर जब ये रिएक्ट करेगा तो फिर डाउ मूव हो जाएगा। लेकिन अब थोड़ा नीचे आए हुए हैं बॉन्ड यील्ड और डॉलर इंडेक्स, थोड़ा थोड़ा करेक्शन है दोनों में, इस वजह से डाउ ने कल एक अच्छी रिकवरी दे दी। अब ब्रेंट की बात करें तो यहाँ पे आ, ये पॉजिटिव है और ब्रेंट अब अपने हायर रेजिस्टेंस पे बढ़ रहा है। तिरासी पॉइंट पाँच और चौरासी इसका रेजिस्टेंस रहेगा।
अभी कल जैसा हम डिस्कस कर रहे थे कि काफ़ी कंफ्यूजिंग है फिलहाल ब्रेंट जिस हिसाब से बिहेव कर रहा है, तो तिरासी पॉइंट पाँच, चौरासी एक बार अगर पहुंचता है तो वापस इसको रेजिस्टेंस मिलेगा और एक फिर डाउन साइड की अपॉर्चुनिटी बन सकती है उस सिनेरियो में। गोल्ड की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ और सिल्वर, तो गोल्ड और सिल्वर साइडवेज है। सिल्वर पे खासकर सपोर्ट काफ़ी नियर आता है और आज जो भी फैट का जो भी अपडेट रहेगा उस हिसाब से कमोडिटीज़ के अंदर भी हमें यहाँ पे एक बार मूव देखने मिलेगी। तो गोल्ड सिल्वर पे भी एक बार आ, देख सकते हैं। खासकर सिल्वर पे मेरे हिसाब से एक ज़्यादा अच्छा अपॉर्चुनिटी बनेगा क्योंकि सपोर्ट काफ़ी नियर है और सपोर्ट नियर होने की वजह से ट्रेंड लाइन भी है और अच्छा एक मूव भी देता है। तो यहाँ पे अगर एक अच्छी मूव मिल गई तो कम से कम ये तीन चार डॉलर की एक बार अच्छी अपस्विंग दे सकता है जिस हिसाब से इसका चार्ट स्ट्रक्चर बना हुआ है। दोस्तों गोल्ड सिल्वर दोनों पे बुलिश बायस रहेगा। कल जो हम एक काउंटर देख रहे थे उसके ऊपर चलते हैं, वो है कजारिया सिरामिक का, और यहाँ पे एक अटेम्प्ट हो गया है चैनल के ब्रेकआउट का, तो एटलीस्ट चैनल के ब्रेकआउट का अटेम्प्ट हो गया है। नेक्स्ट इसमें जो प्रीवियस स्विंग है वहां तक का ये जरूर अटेम्प्ट लगाना चाहिए। अगर आज हम देखें तो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी के अंदर एक बार मूव बनी हुई थी। अब हम देख रहे हैं कि हाउसिंग फाइनेंस अगर कंपनी चल रही है तो हाउसिंग मटेरियल जैसे सीमेंट, तो आप अगर देखेंगे तो आज अंबुजा, ए सी सी सारे सीमेंट एक अच्छी तेजी दिखा रहे थे। उसके साथ साथ हाउसिंग फाइनेंस भी एक अच्छी तेजी दिखा रहा था, सारे काउंटर उसके अंदर अच्छी तेजी दिखा रहे थे। अभी मेरे हिसाब से फिर ये मटेरियल वाली जो कंपनी हो गई जो इस चीज़ को सपोर्ट करती है, जैसे कजारिया सिरामिक हो गई, तो इसके अंदर भी अब एक मूव देखनी चाहिए और उसकी शुरुआत मेरे हिसाब से एक चैनल का ब्रेकआउट का अटेम्प्ट हो गया है, इसके अंदर हम बुलिश रहेंगे। अब डाउ के अंदर कुछ निकल के आता है तो थोड़ा बहुत इसके अंदर ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन फिलहाल के लिए तो हमारा बायस बुलिश ही है क्योंकि मिड कैप पे हम क्लियरली देख रहे हैं ब्रॉडर मार्केट भी सपोर्ट कर रहा है अपसाइड की मूव। अभी एक काउंटर मैंने निकाला है, इसको हम वीकली चार्ट पे देखेंगे। ओके, तो अगला काउंटर जो निकल के आता है वो है मैक्स हेल्थ का। अभी एक अच्छा सिमेट्रिकल ट्रायंगल बना हुआ है और वीकली चार्ट पे मेरे को इसलिए इसको कवर करना है क्योंकि जैसे मैंने कहा कि डाउ का अभी जो भी फैक्टर होना है वो हो जाएगा, तो गैप अप गैप डाउन के चांसेस बनेंगे। तो मेरे हिसाब से अगर इसमें ब्रेकआउट मिलेगा ये सारे अनसर्टेनिटी के बाद नेक्स्ट सेशन के अंदर, तो थोड़ा एक अच्छा जाना चाहिए। और इसमें वीकली पे अपने को क्लियरली सिमेट्रिकल ट्रायंगल यहाँ पे देखने मिल रहा है। तो काफी समय से, लगभग छह महीने से हम इस रेंज के अंदर हैं और ये रेंज अगर ब्रेक होगी तो यहाँ पे अपसाइड की मूव स्टार्ट होनी चाहिए। हायर साइड कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल बनेगा आपका? आपका आठ सौ अस्सी का लेवल इंपॉर्टेंट बन जाता है। आठ सौ अस्सी के ऊपर अगर ये काउंटर निकलेगा मैक्स हेल्थ तो यहाँ पे ब्रेकआउट हो जाएगा और ब्रेकआउट पे हम उम्मीद करेंगे कि ये काउंटर फिर थोड़ा एक अच्छी मूव दे, क्योंकि ये अपने अप ट्रेंड के अंदर बना हुआ है काफी समय से। हम अगर इसका एक बिहेवियर देखें तो हम देख रहे हैं कि अपसाइड मूव बनी यहाँ पे, अपसाइड मूव बनने के बाद ये साइडवेज रहा, साइडवेज फिर कंसोलिडेशन मिला, फिर अपसाइड मूव, फिर आप यहाँ पे देख सकते हो एक ट्रायंगल कंसोलिडेशन यहाँ पे फिर से एक बना और इसके बाद फिर एक अपसाइड मूव। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इसको ट्रायंगल, एक असेंडिंग ट्रायंगल आप ऐसे मार्क कर सकते हो, तो असेंडिंग ट्रायंगल बना, अब एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन रहा है। तो फिलहाल हम ऐसा मान के चलेंगे कि ट्रेंड अच्छा है, हेल्दी अप ट्रेंड है, तो कंसोलिडेशन भी एक बार अच्छा हो चुका है, तो इसका अगर ब्रेकआउट मिलता है तो अपॉर्चुनिटी बननी चाहिए ऑन the higher side. तो वीकली चार्ट मैंने इसलिए दिखाया है क्योंकि इसके जो फिर इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे होल्ड करने के वो थोड़े बड़े होते हैं, तो इस कैंडल का लो लगभग आठ सौ रुपया अपना एक इंपॉर्टेंट लेवल होगा। अगर वो बेकार होता है तो फिर ये थोड़ा और साइडवेज रह सकता है। अब दोस्तों एक ही मैंने काउंटर निकाला है क्योंकि अनसर्टेनिटी काफी रहेगी कल के दिन। बाकी अगर हम देखें काउंटर तो काफी अच्छे प्लेस्ड है, काफी सारे काउंटर अपने ब्रेकआउट पे हैं और ब्रेकआउट पे वेट कर रहे हैं, एक दो साल के अपने हाई पे पहुंच चुके हैं। काफी सारे काउंटर कंटिन्यूएशन पैटर्न के अंदर रुके हुए हैं। मेरे हिसाब से कल के दिन पे ऊपर या नीचे जिस भी साइड जाना होगा तो थोड़ा एक डिसाइसिव डे बन जाएगा और उस हिसाब से फिर मूव देखने मिल जाएगी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करें, नए हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care, I will meet you in the next video.